माल्दीव की आर्मी चीफ ने एक स्टेटमेंट दी के तुम ये सही नहीं कर रहे हो जो तुम खुले आम जो ये पंगे जो इंडिया जो साथ ले रहे हो मुजुमिया की बजो गई बैंड मुजुमिया का हट गया धोड पोईजु की इस बार है हलत खराब तो टोटल कितने पैसे देने हैं दोस्तों? 400 मिलियन डॉलर 400 मिलियन डॉलर में सांसूँगा मुल्दीव को भारत को देने कोई 400 मिलियन डॉलर ठीक है? बाई दी एंड औफ 2023 इनको भारत को देने थी तो भी थोड़ा अल्रडी लेड टाइप हो रहा है Now Maldives President Mohamed Muizu has acknowledged India's significant role in providing aid. बारत ने जो यहां से सस्ता इंपोर्टन को मिलता था, उसके उपर रोक लगा दी, अब उनको अंडे मिलना भी मुश्किल हो वे हैं, बाकी सब्जियां वब्जियां, आलू आलू, तेल वेल, यह सब अब उपलब्द नहीं है असानी से, मगाओ जहां से मगाना हो, चीन से मग इस बंदे की जो हरकतों में, जिसको कहता ना, यह हरकत इसकी थी कांटे जैसी है, मलाई बन गई, उसके पीछे कारण मैं आपको बताता हूँ, मौमद मुईजू ने बोला है कि भाई, भारत जो है ना, मौल्डिव्स का सबसे क्लोजस्ट, यानि कि सबसे नजदी की और सब से पुराना दोस्त है, यह क्या हो गया, यह क्या हो गया, मुझे उशात नहीं हो रहा है, इसको, यह मैटर क्या हो गया, मुईजू के साथ, अब मैं आपको बताता हूँ, मैटर क्या हो गया, एक्चुली मॉल्डिव्स ने लिये थे भारत से, पैसे डेर सारे, डेर सारे पै अब जब इंडियन्स ने जाना बंद करा और भारत के जो वहाँ पर फौजी थे 78-85 के बीच में वो निकल गए यहां टीचर्स निकल गए अब इनको लगा किया हमने ज्यादा बोल दिया और जब तक इनको यह एहसास होता और opposition parties इसको जूते मारती तब तक पता लगा कि वो पैसे देने का वक्त आ गया है अब पैसे वापिस देने हैं इनको तकरीबन चार सो मिलियन डॉलर भारत को देने हैं बाई साब चार सो मिलियन डॉलर तो टोटल कितने पैसे देने हैं दोस्तों चार सो मिलियन डॉलर चार सो मिलियन डॉलर में सांप सूंगे अब यह चार सो मिलियन डॉलर के लिए, सिर्फ पांच मिलियन डॉलर के लिए, इसने, you know what they did, you'll be shocked, इन्होंने पूरा का पूरा एक आइलेंड दे दिया चाइना को पचास साल के लिए, मैं तो कह रहा हूँ यार, अमबानी अडानी को ये बात क्यों नहीं घहन में आई पहले, जब इतना सस् स्टेट ओफ इंडिया, उसको बना के खदम कर देता है, इतने कम पैसे में यार, फोर हंड़िड मिलियन होता क्या है, और फोर हंड़िड मिलियन के चक्कर में ये आदमी बाप-बाप करने लग रहे, ये करने लगा बाप-बाप, अब ये कह रहा है साब, यहाँ पे कि इतना निकट दोस्त है, भारत जो हमारा इतना करीबी भाई है, भारत जो हमारा दिल का टुकला है, हमारे जिगर का टुकला है, क्या वो सिर्फ चारसो मिलियन डॉलर भूल नहीं सकता, क्या इतना मुश्किल है भारत के लिए, क्या भारत का इतना बड़ा दिल नहीं है, क्य चोटे बाई, मुहम्मद मुईजू, कि इतने करजे माफ नहीं कर सकता, मैं बता रहा हूँ, इसमें हुआ क्या होगा दोस्तों, मैं जो गेस कर रहा हूँ, यह ना कप्टी किसम का अदमी है, मुईजू जो है ना बहुत बदमाश है, इसने पहले मांगे हूँगे यह पैसे चाइना से, मैं आपको गेम बता रहा हूँ, इसने पैसे मांगे हूँगे चाइना से, इसने चाइना को बोला होगा कि सुनो चीनी मी नी चाहूं चाहूं तुम यह पैसा मुझे दे दो मैं इंडिया को दे दूँगा और हम तो तुमारे सगे हैं नहीं चाइनीज ने बोला उकात में रहो खेरात नहीं बट रही यहां पे ठीक है जकात नहीं बट रहा है यहां पे ठीक है, उसके बाद obviously अब यह बात तो करनी सकता था, इंडिया आउट, यह आउट, मोदी साब से मिला होगा, मोदी साब को बोला होगा, सर थोड़ा देर से देता हूँ, ठीक है, okay, no problem, that would have been said at that time, and then you can see that, you know, कही ना कही Maldives की हाला थोड़ी सी obviously, खराब होनी शुरू हो गई है, now, देखें, ऐसा है, मैं आपको यह पूरा इंटर्व्यू के बारे में बताऊंगा, so that we can try and take a decision as to, हम क्या समझते हैं इसके बारे में, what can we understand with this entire game, right, so let's look at it, a little, थोड़ा सा विदा कीन आए, इनों ने बोला कि साब मैंने कोई ऐसा action नहीं नहीं है, मेरी government है, ना मैंने क नहीं लिया कि भारत के साथ relationships कराब हो, interesting, ठीक है, उसके बाद कहते हैं कि साब ये देखो, जब जो मुझे बात करना पड़ा है, भारत से, ये इसलिए है, क्योंकि जो previous government जो हमको condition छोड़के गई थी, वो उनका debt है, तो मैं क्या करूँ, मेरे को भारत से काम करना पड़ेग Exactly what he said, तो changes tune की उपर एक question mark नहीं पर लग जाता है, कहते हैं जो repayment structure बनाया था, जो loan बनाया था, मैं क्या करूँगा, मैं कोई project रोकना नहीं चाहता, जो भारत यहां पर development चीज़ कर रहा है, मैं उसको रोकना नहीं चाहता, बट मैं क्या करूँ, मैं इस situation में भसा हुआ हू उसके बाद कहते हैं कि देखो ऐसा है, obviously अब जब Maldis भारत की बात आती है, तो troops की बात आती है, ठीक है, तो troops के बारे में यह कहते हैं कि देखी हमारा ऐसा है, कि हमारा जो एक relationship है, यह बहुत खराब हो गया है, यह troops के चक्कर में, and मेरा जो एक नजरिया है, यह Maldis के self-sufficient बनाने के लिए एक काम कर रहे है भारत के against हमारे को कोई वो नहीं है भारत हमारी help करता है as a matter of fact भारत हमारा closest ally है ये हैं मौल्डीव्स के मुजू अब बोलते है ना भागते भूत की लंगोटी पकड़ो वैसी वैसी ये try कर रहे है तो यह economy collapse होने वाली है economy collapse होने वाली कारलमेंट के लेक्शन आगए उनके और public जो है वो गालियां दे रहे हैं बुरी तरह से मुजू को और तो मुजू जो है वो कल statement देता है कि भारत तो हमारा जो है वो सबसे नजदी की ally है दोस्त है हमारा ये मुजू मियां बोल रहे है मुजू मियां किसी को मुटिया ना सम भारत जो है वो तुमारे जासे मच नों को मुसल ना बहुत अच्छी तेरे से जानता है उसमें पाकिस्तान वाज जैसे बड़ी मक्ठी को मसल दिया तो तुम चो एक चोटे से मच झूट रहो पाकिस्तान को कैसे मुसला भारत ने ट्रेड़ बंस कर दी उसको इग्नॉर करना शुरू कर दिया तोटल इग्नॉर मार दिया वागी जो उसके दुश्मन थे जो उसके और कुछ परिशान थे उन्होंने बारत से साहिता मागी नहां लो गई साहिता देने में तो अब नमबर एक है पूरे विश्व में बहुत अच्छी साहिता देते हैं अबर लोन भी देते हैं तो बहूत सस्थे दाओं पर देते हैं को देश आपको गुलाम बनाने का नहीं है जो चीन का देश है एक पुरे के पुरे अध्वरस्ता को गुलाम बना लिए जा है ऐसा हमारा को धेश होता नहीं है तो इसलिए लोग चेनरली परद ने रहते है लेकिन करे बार उनको लगता है कि आच यह अच्छा मुस्लमान सबसे वाले हर्वों को तो समझ में आ नहीं की मोज़ू में भी इन रहुट है साथ है में है